नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, हिंदू पंचांग में सप्ताह के सात दिनों का अपना एक अलग महत्व है। हर दिन किसी विशेष देवी या देवता के लिए जाना जाता है। दोस्तों, इनमें गुरुवार ब्रह्मा, बृहस्पति और भगवान विष्णु की पूजा का दिन है। आज के दिन पीले रंग का विशेष महत्व होता है। इस दिन पीले वस्त्र पहनने से शुभता का आगमन होता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से परिवार से जुड़ी सभी समस्याओं का अंत हो जाता है। साथ ही लक्ष्मी जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। हालाँकि दोस्तों, इस दिन कई कार्यों के किए जाने को मना भी किया गया है। कई बार बड़े बुजुर्गों से सुनने को भी मिलता है कि गुरुवार के दिन कई काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इनका नकारात्मक प्रभाव जीवन पर पड़ता है और इसकी वजह से अनुकूल गुरु भी प्रतिकूल प्रभाव देता है, जिससे दोस्तों आर्थिक तंगी हो सकती है और यहाँ तक कि आपके घर में गरीबी आ सकती है और आपकी नौकरी भी जा सकती है और परिवार में बर्बादी भी हो सकती है। इसलिए दोस्तों आप लोग गुरुवार के दिन इन कामों को करने से बचें। तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानते हैं कौन से वो कार्य हैं जो भूल कर भी गुरुवार के दिन नहीं करना चाहिए। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब जानते हैं उन कामों के बारे में जरा विस्तार से। दोस्तों नंबर एक, लेन देन से बचें। गुरुवार के दिन लेन देन करने की मनाही होती है। इस दिन ना तो किसी को पैसे देने चाहिए और ना ही किसी से पैसे लेना चाहिए। ऐसा करने से कर्ज चढ़ने की संभावना रहती है। अगर बहुत ज़रूरी हो तो दोपहर के बाद या संध्या के समय पैसों का लेन देन कर सकते हैं। वैसे कोशिश करें इस दिन इससे बचे रहें। दोस्तों नंबर दो, महिलाओं को बाल नहीं धोना चाहिए। शास्त्रानुसार गुरुग्रह किसी भी महिला की कुंडली में पति और संतान का कारक माना जाता है। अर्थात बृहस्पति ग्रह महिलाओं के जीवन में पति और संतान दोनों के जीवन को प्रभावित करता है। जो महिलाएँ इस दिन बाल धोती हैं या फिर हेयर कट करवाती हैं, उनका बृहस्पति कमजोर हो जाता है। पति और संतान की उन्नति में बाधा आती है।
इसलिए दोस्तों, महिलाओं को इस दिन अपने बाल ना तो धोने चाहिए और ना ही काटने चाहिए। नंबर तीन, कपड़े धोने की मनाही। गुरुवार को महिलाएँ कपड़े धोने से बचें। ये दिन बृहस्पति गुरु का परिचायक है। इस दिन कपड़े धोने से आर्थिक नुकसान होता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन घर की स्त्री साबुन से वस्त्रों का मैल धोती है। इसके साथ घर की समृद्धि भी पानी के साथ धुल जाती है। इस दिन कपड़े धुलने से बचें, कपड़ों को पानी में खंगाल सकती हैं और उसे अगले दिन धो लें। दोस्तों, ये कुछ ज़रूरी बातें हैं जिनका ध्यान आपको गुरुवार के दिन रखना चाहिए। और दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको बताते हैं कि इनका अपमान ना करें। इसके अलावा इस दिन नाखून नहीं काटने चाहिए और ध्यान रखें, पिता और गुरु, साधु, संत बृहस्पति का प्रतिनिधित्व करते हैं, कभी भी इनका अपमान ना करें। इस बात का खास तौर पर गुरुवार के दिन ध्यान रखें। यदि ऐसा होता है तो आपको कई तरह के कष्टों को उठाना पड़ सकता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आज के वीडियो में दी गई जानकारी शास्त्रों पर आधारित है। ये यूट्यूब चैनल इसकी पुष्टि नहीं करता है। इसे अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह अवश्य ले लें। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye. Thanks for watching my video.